Gyan Mantra home remedies में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि हरतालिका तीज कब है, शुभ मुहूर्त, महत्व और पूजा विधि के बारे में। तो आइए जानते हैं। भाद्रपद के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरतालिका तीज के नाम से शिव पार्वती भक्तों में जाना जाता है। साथ ही इस दिन शिव और माता पार्वती की पूजा अर्चना करी जाती है। हिंदू पंचांग के अनुसार भाद्रपद महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरिया हरतालिका तीज का व्रत रहेगा। शास्त्रों के अनुसार हरतालिका तीज को सबसे बड़ा दिन माना जाता है। हरतालिका तीज से पहले हरियाली और कजरी तीज मनाई जाती है। हरतालिका तीज में भगवान शिव और माँ पार्वती का पूजा पाठ करना अनिवार्य है। अगर हम बात करें तो इस व्रत को करने से अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। इस दिन सुहागिन महिलाएं निर्जला और निराहार व्रत रख के अपने पति की लंबी उम्र की कामना करती हैं। हरतालिका तीज व्रत को सुहागन के अलावा कुंवारी कन्याएं भी रखती हैं। मान्यता है कि इस व्रत के पुण्य प्रभाव से कुंवारी कन्याओं को मनचाहा वर प्राप्त होता है। अगर हम बात करें हरतालिका तीज के शुभ मुहूर्त की तो hartalika teej vrat अब की बार 30 अगस्त 2022 को रखा जाएगा। इस दिन सुबह साढ़े छः बजे से लेकर आठ बज के तैंतीस मिनट तक पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा, जबकि शाम छः बज के तैंतीस मिनट से लेकर रात आठ बज के इक्यावन मिनट तक प्रदोष काल रहेगा। अगर हम हरतालिका तीज पूजा विधि की बात करें तो हरतालिका तीज में श्री गणेश भगवान, शिव और माता पार्वती की पूजा करी जाती है। सबसे पहले मिट्टी से तीनों भगवानों की प्रतिमा बनाएं और फिर उनको तिलक लगा के भगवान गणेश को दूबरा घास अर्पित करें। इसके बाद भगवान शिव को फूल, बेलपत्र और शमी पत्री अर्पित करें और माँ पार्वती को श्रृंगार करके उनका जो भी सामान है वह अर्पित करें। तीनों देवताओं को वस्त्र अर्पित करने के बाद हरतालिका तीज व्रत कथा सुने या पढ़ें। इसके बाद श्री गणेश की आरती करें और भगवान शिव और माँ पार्वती की आरती उतारने के बाद भोग लगाएं। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आप और अधिक जानकारी चाहते हैं तो हमारा channel Gyan Mantra home remedies subscribe कीजिए। धन्यवाद।